GST लागू होने से देश का हर वर्ग प्रभावित होगा, सिवाय नौकरी पेशा लोगों के। सबसे बड़ा फायदा ही नौकरी करने वालों को हुआ, जानिए कैसे। नौकरी करने वालों की कमाई पर नो GST. देश के सभी नौकरी पेशा लोगों की कमाई GST के दायरे से बाहर है। वे सिर्फ आम आदमी होने के नाते GST से प्रभावित होंगे। मतलब चीजों के सस्ते और महंगे होने का असर उन पर पड़ेगा। उनके वेतन पर इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। दूसरे देशों से आने वाले सामान पर GST वही रहेगा। केंद्र सरकार उन पर निर्यात ड्यूटी घटा बढ़ाकर फर्क डाल सकती है, पर उसमें GST की कोई भूमिका नहीं होगी। कुछ चीजों के लिए अलग नियम। GST तो लागू हो गया, लेकिन कुछ चीजों के नियम अलग रहेंगे। पेट्रोलियम और तंबाकू उत्पादों के आयात पर अतिरिक्त कस्टम ड्यूटी जारी रहेगी। सभी आयातकों और निर्यातकों को एंटी शिपिंग और कुरियर फॉर्म पर GST registration नंबर देना होगा। इसके अलावा ट्रांजैक्शन के दौरान GST नेटवर्क की ओर से मिली आईडी की जानकारी भी देनी होगी। व्यापारियों पर यह असर होगा। बीस लाख रुपए से कम के सालाना टर्नओवर वाले कारोबारियों को GST से छूट दी गई है। अगर सालाना टर्नओवर बीस लाख रुपए से ज्यादा है तो हर हाल में रजिस्ट्रेशन कराना होगा, तब कच्चे माल पर मिलन वाली टैक्स छूट का फायदा मिलेगा। पिछहत्तर लाख रुपए से अधिक के सालाना टर्नओवर वाले ट्रेडर्स, मैन्युफैक्चरर्स और रेस्तरां कंपोजिशन स्कीम के तहत क्रमशः एक, दो और पाँच फीसदी अदा कर सकते हैं। अन्य कारोबारियों को हर महीने तीन रिटर्न भरने होंगे, इनमें से दो ऑटोमेटिक होंगे। Like, comment and share this video and subscribe this channel for videos.